Hello dear students, a very welcome back in Desi Kaksha. और आप लोग कैसे हैं डियर स्टूडेंट्स? आई थिंक आप बहुत ही मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे, है ना डियर? तो देखिए यार, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्रॉफिट और लॉस का चैप्टर। ओके, प्रॉफिट और लॉस का ये जो चैप्टर है डियर, ये बहुत ही प्यारा चैप्टर है और इससे क्वेश्चन हर साल ज़रूर से ज़रूर पूछे जाते हैं। ओके, तो आप लोगों को क्या करना है, इसके सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल अच्छे से आपको समझने हैं और इसके साथ मैं आज आपके 2021 से लेकर 2010 तक के सारे क्वेश्चंस को मैं आपके लिए लेकर आया हूं डियर। अगर ये क्वेश्चन आप कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपको इतना आइडिया आ जाएगा कि आपसे प्रॉफिट और लॉस में कोई गलती होगी, होगी ही नहीं। ओके डियर, तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्वेश्चंस के थ्रू ही अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड करेंगे। ओके, यानी कि इसको हम लोग बेसिकली कह सकते हैं सी टी क्यू, यानी कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चंस, यानी कि हम लोग अपने कॉन्सेप्ट को ज़बरदस्त करेंगे, वो भी किसके थ्रू, वो भी क्वेश्चंस के थ्रू। तो चलो हम लोग ज़्यादा टाइम ना लॉस करते हुए आ जाते हैं अपने सबसे पहले क्वेश्चन पे। ओके, अगर आप देख, अगर आप ध्यान से देख रहे हो डियर, तो आपको ये दिख रहा होगा कि ये जो क्वेश्चन है ये 2021 का क्वेश्चन है, यानी कि 2021 की परीक्षा में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। ओके, क्वेश्चन को सबसे पहले आप ध्यान से पढ़िए, पढ़ने के बाद आप अपना बेस्ट ट्राई करिए और इसी क्वेश्चन में हम इससे रिलेटेड सारे फार्मूले, सारे कॉन्सेप्ट सीख लेंगे। ओके बच्चा पार्टी, चलो। एक वस्तु 7,500 रुपये में खरीदी जाती है और 8,400 रुपये में बेची जाती है, तो प्रतिशत लाभ बताओ। तो देखो ये क्वेश्चन तो है बहुत सिंपल सा, लेकिन इस क्वेश्चन के माध्यम से हमको कुछ कॉन्सेप्ट सीखने हैं। सबसे पहला कॉन्सेप्ट जो है डियर, वो आपके लिए ये रहेगा कि सबसे पहली चीज़ आप ये जानिए कि क्रय मूल्य किसे कहते हैं। क्या क्रय मूल्य किसे कहते हैं? तो वो मूल्य जिस पर कोई वस्तु खरीदी जाती है, क्या की जाती है? खरीदी जाती है। ओके, कोई भी वस्तु जिस मूल्य पर खरीदी जाती हो, खरीदी जाती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? उसको हम लोग कहते हैं क्रय मूल्य। और उसके बाद विक्रय मूल्य क्या होता है डियर? विक्रय मूल्य क्या होता है? ये जो विक्रय मूल्य होता है ये होता है कि जिस पर कोई वस्तु बेची जाती हो, जिस पर कोई वस्तु बेची जाती है, बेची जाती है। तो जो खरीदी जाती है उसको क्रय मूल्य और जो बेची जाती है उसको विक्रय मूल्य, यानी कि क्रय मूल्य को हम लोग कॉस्ट प्राइस भी कहते हैं, जिसको लोग सी पी सी पी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सी पी बोलते हैं। और विक्रय मूल्य को हम लोग सेलिंग प्राइस भी बोलते हैं। क्या कहते हैं? सेलिंग प्राइस, जिसको हम लोग एस पी भी कहते हैं। अब देखो बात आती है लाभ की। किसकी बात आती है डियर? लाभ की। तो लाभ किसे कहेंगे भाई? आप इतने बड़े है ना, इतने बड़े तो यार आप हो गए हो कि आप इतना जानते हो कि अगर कोई भी चीज़ ज़्यादा में बेची जाए और कम में खरीदी जाए, यानी कम में खरीद कर ज़्यादा में बेची जाए तो क्या होता है वहाँ पे? वहाँ पे आपका लाभ होता है। यानी कि लाभ इज इक्वल टू क्या होगा? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। यानी यहाँ से आपको एक फार्मूला मिल गया किसका? लाभ का, कि लाभ बराबर क्या होता है? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। अब बात ये आती है अगली कि भैया प्रतिशत लाभ किसे कहते हैं? प्रतिशत लाभ का फार्मूला क्या होता है? तो प्रतिशत लाभ का फार्मूला होता है लाभ गुणे सौ, ये गुणे का निशान है यहाँ पे बीच में, तो लाभ गुणे सौ बटे क्रय मूल्य, क्या अपान में क्रय मूल्य। यानी अगर कोई बच्चा इंग्लिश मीडियम का हो तो आप यहाँ पे profit, profit into hundred upon क्रय मूल्य को क्या कहते हैं? कॉस्ट प्राइस, यानी कि सीपी। ओके, तो ये हो जाएगा आपका परसेंटेज प्रॉफिट, परसेंटेज प्रॉफिट। तो परसेंटेज प्रॉफिट का ये फार्मूला आ गया। अच्छा, इतना स-, इतना काम हमको वैसे करना नहीं था, ये क्वेश्चन सारे बच्चों ने अब तक लगा लिया होगा मेरे ख्याल से, लेकिन इतना कॉन्सेप्ट हमको इस वाले क्वेश्चन से सीखने को मिला है। तो चलो देखो, एक वस्तु सात हज़ार पाँच सौ रुपये में खरीदी गई और आठ हज़ार चार सौ रुपये में बेची गई। यानी अगर हम आपसे ये पूछे कि इसका क्रय मूल्य कितना है, तो क्रय मूल्य इसका कितना है? सात हज़ार पाँच सौ। विक्रय मूल्य कितना है? आठ हज़ार चार सौ। तो भाई लाभ होगा, लाभ कितने का होगा? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, यानी आठ हज़ार चार सौ माइनस सात हज़ार पाँच सौ। तो देखो जीरो जीरो चौदह में से पाँच गया नौ, और यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यानी कि नौ सौ रुपये का क्या हुआ? नौ सौ रुपये का फायदा हुआ, लाभ हुआ। अब आप प्रतिशत लाभ निकाल लीजिए, तो प्रतिशत लाभ बराबर क्या होगा? लाभ गुणे सौ, यानी नौ सौ गुणे सौ बटा, यानी कि आपान में क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना था? सात हज़ार पाँच सौ, सात हज़ार पाँच सौ। तो ये गया, ये गया, ये गया, ये गया। अब कितने से कटेगा? चलो पाँच से काट देते हैं ना, पाँच से पहले तीन से काट दो, या तीन पच्चीस पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह से काट दो ना, पंद्रह छक्का नब्बे और पंद्रह पचे पचहत्तर, पाँच से फिर काट दो तो आ जाएगा क्या? बारह प्रतिशत। कितना आ जाएगा डियर? बारह प्रतिशत। तो यही बारह प्रतिशत आपका क्या हो गया? बारह प्रतिशत आपका लाभ हो गया। तो देखो बात ये नहीं है कि ये क्वेश्चन कल को आएगा कि नहीं आएगा, बात ये है कि ये क्वेश्चन आपको क्या सिखा के जा रहा है, ठीक है। तो आपने इस क्वेश्चन से क्या सीखा? आपने इस क्वेश्चन से ये सीखा डियर कि जितने में कोई वस्तु खरीदी जाती है उसको क्रय मूल्य कहते हैं, जितने में कोई वस्तु बेची जाती है उसको विक्रय मूल्य कहते हैं। अगर विक्रय मूल्य ज़्यादा होता है, क्रय मूल्य कम होता है, तो वहाँ पे लाभ होता है, यानी कि लाभ बराबर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, है ना, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। वहीं पे जब आप प्रतिशत लाभ निकालते हैं तो प्रतिशत लाभ बराबर क्या होता है? प्रतिशत लाभ बराबर होता है लाभ गुणे सौ बटे क्रय मूल्य। यानी कि ये क्वेश्चन अब हमसे तो बिल्कुल गलत होने वाला नहीं है, यानी कि आज के बाद अगर ऐसा कोई भी क्वेश्चन आएगा तो वो हमसे बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, तो चलो बच्चा पार्टी, मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपको ज़बरदस्त लगा होगा। आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। ओके, चलो।